ये हैं राज भाई, जिन्होंने शाहगंज के आउटर से शाहगंज अयोध्या सेक्शन पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन और डबलिंग का वीडियो बनाकर हमें भेजा। राज भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you so much मेरे भाई, एक अच्छा सा प्यारा सा वीडियो बनाकर हमें भेजने के लिए। फ़िलहाल रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित आप लोगों को यहाँ पर काम नज़र नहीं आएगा, यानी कि जो डबल लाइन के लिए रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम होना है उसके लिए। फ़िलहाल यहाँ पर डबलिंग से संबंधित काम किया जा रहा है, मिट्टी पटान का काम चल रहा है। ये यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, साबरमती एक्सप्रेस है जो दरभंगा से अहमदाबाद के बीच में चलती है, जीरो इक्यानवे छाछठ। तो वही बात चल रही थी, मिट्टी पटान का काम यहाँ पर चल रहा है। शाहगंज से बिलवाई के बीच में अंतिम चरण में रह गया है मिट्टी पटान का काम, बाकी जो अयोध्या तक पूरा मिट्टी पटान का काम है वो कंप्लीट कर लिया गया है। तो बाएं दिशा में भी अगर आप लोग नज़र डालें देखिए तो यहाँ पर मिट्टी पटान का काम चल रहा है। डबलिंग और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम जफराबाद से बाराबंकी के बीच में किया जाना है। कुछ हिस्सों में रेल ट्रैक डालने की शुरुआत भी हो गई है गोसाईगंज रेलवे स्टेशन के आगे से, या कहिए आप अकबरपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन के आगे से। तो उसी क्रम में यहाँ पर भी काम किया जा रहा है। जफराबाद से बाराबंकी तक ये पूरा का पूरा जो सेक्शन है ये उत्तर रेलवे के अंतर्गत आता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, जेसीबी मशीन भी लगी हुई है, खुदाई का काम चल रहा है। इसके अलावा मिट्टी पटान का काम भी किया जा रहा है। तो तेज़ रफ्तार से काम चल रहा है डबलिंग का। पहले चरण में जफराबाद से अकबरपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन, फिर दूसरा चरण जो है वो अकबरपुर जंक्शन से बाराबंकी जंक्शन वाया अयोध्या कैंट होते हुए। तो इसी से संबंधित एक छोटा सा अपडेट आप लोगों के लिए। तो जैसे जैसे काम पूरा होता जाएगा तो डबलिंग के लिए ट्रैक भी खुलता जाएगा। अब जैसे कि जौनपुर से शाहगंज के बीच में पहले सेक्शन खुलेगा, फिर शाहगंज से अकबरपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन तक, अकबरपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन से अयोध्या कैंट तक, उसके बाद फिर अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में। तो अयोध्या कैंट से हो सकता है दरियाबाद या रुदौली तक खोला जाए, फिर आगे चरणों में। तो इस हिसाब से चरण चरणबद्ध तरीके से जो डबलिंग का सेक्शन है वो खोला जाएगा। फ़िलहाल इसमें आप मान के चल सकते हैं दो से तीन साल आसानी से लग जाएंगे पूरा का पूरा सेक्शन खुलने में। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक जो कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप लोग भी हमें वीडियो भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो की शुरुआत में दिया हुआ है। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।